नमज़का दोस्तों मैं हुतार आप देखरे हैं तो इन्फिनिक्स टे इंडीया में लाउंच कर दिया उनका लेटेस 2023 का 5G स्मार्टफोन सीरीस विच इन्फिनिक्स जीरो सीरीस यहाँ पर टोटल दो स्मार्टफोन आपको मिलने वाला एक है इन्फिनिक्स ZERO 5G 2023 जिसका प्र 28 GB with Diamond City 920 का प्रोसेसर और दूसरा जो स्मार्टफोन है विच इन्फिनिक्स 0 5G टर्बो 2023 जिसका प्राइस किया गया है 19,990 रुपए मतलब 20,000 रुपए और यहां पर आपको 8 GB 256 GB का RAM ROM variant मलता है और यहां पर जो प्रोसेसर है विच इस डामन सिटी 1080 का प्रोसेसर मिलता है तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ता है आपको बताते हैं इन्फिनिक्स 0 5G 2023 टर्बो एडिशन स्मार्टफोन के बारे में यह वो स्पेशल पाकेजिंग मार्वल स्टूडियो एंट मैं के साथ यहां पर क्लाबरेट किया गया जो अपकमिंग मूवी है इन्फिनिक्स 0 5G 2023 सीरीज है और काफी अच्छा पैकेजिंग है काफी स्टाइलिश पैकेजिंग है यहां पर तो सबसे पहले अच्छा इसको हटाते है यहां पर आपको बहुत सारा अक्सेसरीज मिलता है यह तो एक बॉटल तो मिलता ही आपका वाव इस से मेटल बॉटल बेरी गुट तो आप इसको कर सकते है इस नाइस यार परसुनलारिज़शन है यहां पर इन्फिनिक्स लिखा है इसको रखते हैं यहां पर उसके बाद यह वाला भी काफी बढ़िया एक अड़ान है लुक्स टीली गुट जो लोग मार्वल के फैन है उन लोगो तो यह वाला चीज बहुत ही ज्यादा अच्छा लगने वाला है यहां पर आपका कुछ सिक्रस भी है वाव यह चार अलग-अलग है अच्छा पीछे यह पर अलग आपको मिलता है अधा डिवाइस इसका भी एक स्पेशल रैपिंग है बॉक्स का और खोलने के बाद आपको मिलता है इन्फिनिक जीरो 5G 2023 का बॉक्स यहां पर अगर देखा जा है हाई रेजोलूशन आडियो मिराट एक डाइमन सीटी यह फाइट जिरो फाइट जिरो 8256GB का रैम राव वीरिंट है मतलब 8GB को आप 13GB तक बढ़ा सकते हैं अल्टा स्मूथ 120Hz का डिस्पे है फुल एच्टी प्लास रिसलूशन है 33W का फास्ट चाज़र है पांट से बैटरी दिया गया है तो यह सभी चीज दिया गया है सबसे पहले यह डिवाइस दिया गया ह है देन अगर देखा जाए कुछ यूजर मैनूल वारेंटी इंफरमेशन है एक सिम एजक्टर पेन है तो यह सब को अगर हटाते आपको और क्या मिलता है आपको मिलता है एक ट्रांस्पारेंट टीप्यों केस जो आप डिवाइस को प्रोटेट करने के लिए लिए लगा सकत है तो इसको थोड़ा बहुत चेंज करते हैं अरे वाँ अभी सही लग रहा है अभी तो कलर से कलर मैच हो गया तो जो मैं बता रहा था यहां पर लेदर टेक्टर बैक देखने को मिलता है बहुत बढ़ी अलगता लेदर टेक्टर बैक और उसकी साह साहथ ओवर यह प्लास् क्रावर ट्र मेरे पास है विडिकेटर माईक का रवाए अब सिकानर तो यहांप़े अध्यूशन च्राइग कर दिदेक्टर ऐगा जागा सकते मैं फिर से पता तू मेरे पास जा वार्यंट है जो फी एट जी पी राम एंड के ट्यूटी सो डिशन है विच जिए विच इस 60 fps and video का जो viewing experience है बहुत बड़ी है मैं कुछ time से इस device को इस्तमाल करो and outdoor, indoor कहीं पर पी आप इसको इस्तमाल करते है visibility को लेके आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा आपको बहुत बड़ी है यहाँ पर visibility मिलेगा और अगर आप entertainment purpose इस्तमाल करना चाहते हैं यह वाला device आपको disappoint नहीं करेगा and as I said यह काफी fast and snappy experience देता है क्योंकि touch controls काफी अच्छा है यहाँ पर मतलब touch response जो होता है and उसके साथ-साथ 120 Hz का refresh rate है तो overall in terms of the display आपको काफी एक अच्छा experience मिलेगा उपर और साइड में जैससे आप देख पाते ब्रेजल काफी कम है नीचे हलका सा चिन है and एक punch hole camera है हाला कि यह AMOLED display नहीं है AMOLED display होता तो और भी जैदा मज़ा आता फिर भी यह वाला display बहुत बढ़िया है in terms of view angle काफी अच्छा आपको मिलता है मैं एक बाद जल्दी से इंफो चेक कर ले तो देखता हो widevine का क्या सर्टिफिकेशन विच इस गुड़ इसका मतलब यह है अगर आप Netflix आपर Amazon में कोई भी content देखना पसंद करते है तब high resolution HD plus content आप देख पाएंगे because widevine का L1 certification डिवाइस पर मिलता है अभी next जो चेक करेंगे which is the sound तो यह dual output नहीं है single output speaker है कुछ दिन पहले Infinix ने Infinix Note 12 i launch किया था जहां पर आपको dual stereo speaker मिल रहा था जो under 10,000 रुपीज पर मिल रहा था इवें 9,000 रुपे के आसपास मिल रहा था और वहाँ पर जो speaker quality था वो बहुत बढ़िया था तो यह काफी एक expensive smartphone है लगबग 20 रुपे लाँच हो तो यहां पर वो चाहते है तो dual speaker दे सकते थे तो यह एक चीज़ मुझे थोड़ा सा negative point लगा क्योंकि sound profile could have been better and सबसे पहले जाते है settings में and my phone के अंतर आपको यहां पर मिल जाता है Android 12 out of the box तो यहां पर hopefully Android 13 आएगा I'm not sure about that but मुझे लगता है एक update तो इसके अंदर आएगा बड़ ऐसा official कोई update नहीं है and काफी fast and snappy experience मिलता है क्योंकि अगर हम settings में जाते हैं उसके बाद display के अंतर जाते हैं and यहां पर आप देख पाएंगे जो screen refresh rate है that is 120 hertz जी हां मैंने 120 hertz में इसको set करके रखा है तो इस्तमाल करने में काफी मज़ा आता है and आप 68 जाए फिर auto switch में भी रख सकते हैं मैं generally 120 hertz में इस्तमाल कर रहा था काफी fast and snappy यहां पर experience मलता है मैंने यहां पर कुछ-कुछ already applications and game मैंने install किया है and उसकी साथ मैंने Jio 5G भी यहां पर लगाया है थोड़ा बहुत टेस्ट करने के लिए हाला कि मैं अगर आपको थोड़ा बहुत टेस्ट आज दिखा हूँ मैंने Jio 5G का यहां पर टेस्ट किया था अलग-अलग जगा पर यहां पर up to 630 Mbps, 722 Mbps तो अलग-अलग जगा पर अलग-अलग स्पीड यहां पर मुझे मिला है कोल का था में and वीडियो टेस्ट भी यहां पर 2160P का आपको वीडियो टेस्ट मिला है तो ओर अलग अगर 5G connectivity देखा जाए Jio 5G connectivity कोल का था में काफी अच्छा है यह तल अभी तक launch नहीं हो है बट मैंने अभी तक इतना 5G टेस्ट किया 5G वाक्स रिली गुड Vio 5G पर यहां पर अवलेवल है यहां पर आपको मिलेगा यहां पर Mediator के प्रोसेशर दिया गया है विच इस दर Diamond City 1080 प्रोसेशर यह काफी fast and snappy experience आपको प्रोवाइट करता है मैंने यह पर बहुत तरह high-end game कहला है gameplay is really smooth and responsive बहुत अच्छ है यह आपर आपको gameplay मिलता है और एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ gameplay के time में इसका sound performance मुझे काफी बढ़िया लगा let me give you an example normal timing मुझे थोड़ा कम लगा था music play के time में but gameplay के time में sound काफी loud था हलागे हा मैं फिट से बता रहो stereo speaker होता था इसमें बहतर होता single जो bottom-hand speaker दिया गे as I said average और इसको हम थोड़ा सा above average बोल सकते है अब यह बात करते है कैमेरा परफॉर्मस के बारे में इंफिरिक जेरो 5G टर्बो 2023 में दिया गया है triple rear camera setup which is the 50 megapixel primary sensor 2 megapixel का bokeh or depth sensor and 2 megapixel का 1 macro sensor selfie camera का दिखा जाए एक 16 megapixel का selfie camera दिया गया है selfie में dual LED flash है rear में quad LED flash आपको मिलता है तो चलिए जल्दी से जाते camera user interface देख लेते हैं तो यह रहा कुछ इसका camera user interface नीचे से उपर करेंगे you will get all the options like super night mode है AR shot है short video slow motion यहाँ पर अभी sky shop का भी option है जिसके बारे में थोड़ी दिर में बात करेंगे super macro time lapse तो you will get all kind of options यहाँ पर 50 megapixel का dedicated option दिया गया that also you can use वीडियो के अंदर मिल जाता है full HD 30 60 fps and 4K 30 fps लेकिन अगर आप stabilization on करते हैं आप only for full HD 30 fps में वीडियो recording कर सकते हैं तो stabilization only for full HD 30 में available है बाकी में नहीं है अगर selfie camera देखा चाहिए, selfie में भी same है full HD 30 fps में stabilization option available है और बाकी काली 720p option available है AI है portrait mode, super night mode है अगर हम लोग slow motion में जाते हैं तो यहाँ पर highest आप 960 fps तक का भी slow motion recording कर सकते हैं जो generally काफी premium category स्मार्टफोन में देखने को मिलता है हलाँ के 120 and 240 fps का भी option available है तो यही आपका कुछ options मिलेगा camera के अंदर camera performance comes out really well अगर आप daylight में photo उठाते हैं बहुत अच्छा dynamic range के साथ आपको photos मिलेगा मैंने बहुत सारा photos उठा है because I have been testing this device from last 3 plus days and overall मुझे daylight photography बहुत अच्छा मिला और तो यहाँ पर एक super night mode है जो भी आप इस्तेमाल करके low light photos उठा सकते है हला कि मैंने low light में उठा जादा अभी तक photo नहीं उठा है तो इसको और भी test करना मेरा बाकी है low light में लेकिन जहां तक selfie camera का सवाल है 16 Megapixel का selfie camera है वो बहुत अच्छे अच्छे photos produce करता है आप बहुत अच्छे अच्छे social media जिनिक photo उठा सकते यहाँ पर beauty, portrait और भी बहुत सारे अलग-अलग options आपको मिल जाएगा तो selfie camera performs also really well एक चीज़ मैं पताना चाहता हूँ कि हाला कि यहाँ पर कोई dedicated telephoto lens तो नहीं है लेकिन इसका जो portrait shots है मैंने 3-4 shots लिया है that comes out really well हाला कि कभी-कभी मैंने देखा color थोड़ा सा boost up हो जाता है मतलब चैरा थोड़ा सा warm हो जाता है बट अगर background and foreground separation देखा जाए या फिर age detection देखा जाए मैं बोलगा पिछले generation से थोड़ा सा अच्छा मिलता है it's not perfect but better than the last generation तो अगर आप portrait photo उठाते है यहाँ पर आपको अच्छा आप portrait shots भी मिल जाएगा अभी मैं बात करना चाहता हूँ video performance के बारे में rare and selfie जैसे आप लिए देखा दोनों से आप full HD stabilized videos ले सकते हैं मैंने daylight and low light में बहुत सारा videos उठा है here are the samples so यह rare camera sample आप up to 4K 30 fps तर वीडियो recording कर सकते हैं लेकिन अगर आप stabilization on करेंगे तब आपको full HD 30 fps तरका option मिलेगा जो आभी में recording कर रहा हूँ with stabilization full HD 30 fps यहाँ पर जूमी को option available है and overall चलते चलते मैं video ले रहा हूँ and काफी ठीक टाक speed से चल रहा हूँ यह है full HD 60 fps and 60 fps में कोई भी stabilization नहीं मिलता है लेकिन 60 fps में आपको काफी smooth footages मलता है हाला कि चलते चलते 60 fps video recording करना तो suggested नहीं है तो यह selfie camera video जहाँ पर आपको दो जो option दलता है 720p and full HD दोनों में आपको stabilization मिलता है full HD 30 fps में आपको selfie camera से stabilized videos मिलेगा कुछ इस परकार का आपको video देखने को मिलेगा यह है without stabilization जहाँ पर आपको stabilized तो नहीं मिलेगा लेकिन crop factor जो हो हट जाता है क्योंकि जब भी आप stabilization on करते है तब वहाँ पर आपको थोड़ा से crop factor देखने को मिलता है यह rear camera sample low light में full HD 30 fps with stabilization recording कर रहा हूँ जो sound recording हो रहा हूँ which is from the internal microphone यहाँ पर चारो तरफ artificial lighting करनी शहन है कोलकता में start हो गया है international book fair यह है selfie camera footage जाम पर फुल HD में stabilization recording कर पाएंगे and this is basically a low light video test अगर आप artificial lighting में videos लेते हैं इस पकार का आएगा अभी complete artificial lighting है Overall video performance seems pretty good and thanks to the stabilization क्योंकि आजकर stabilized video मिलना काफी जरूरत है क्योंकि shaky video आप कहीं पर काम में नहीं लगा सकते stabilized videos होगा आप reels उठा सकते हैं चलते चलते video ले सकते हैं vlogging कर सकते हैं so you can do lot of things apart from that आप slow motion videos भी recording कर सकते हैं time lapse videos भी recording कर सकते हैं और एक चीज़ काफी important है which is the sky shop यहां पर भी sky shop sky shop recently introduced किया है infinix ने यहां पर आप चाहे तो रंग भी रंग फोटोस उठा सकते हैं sky के color को change करके काफी interesting photos उठा सकते हैं even आपके दोस्तों को pop out भी बना सकते हैं मैंने अपने दोस्तों को बना है वो इंद रुधन उच वाला फोटो लेके जो भी है तो यह काफी कुछ interesting चीज़े है camera के अंदर जो आप definitely try out कर सकते हैं इस device को ऐसे my secondary device इस्तेमाल कर रहा हूँ from last three plus days and मैं Jio का SIM इस्तेमाल कर रहा था and Jio में मुझे बहुत अच्छा 5G का network मेला बैटरी मिल रहा था बीच में एक बाइक राइट पर गया था एक दो दिन पहले जहां पर मैं इसको इस्तेमाल किया था even जैसे मैं बता रहा था actually battery usage तोटली आपके इस्तेमाल की उपर है मैं जब बहार निकलता हो अपने फोन लेके टोटली अप्स तो यू बट था फास्ट आजर एंड जो पाइटरी का बैटरी डिया इसे वेरी गुड कॉंबिनेशन इट वीज़ी ला स्मूर्ड दर नीट है अगर आप बहुत साथ हेवी इस्तेमाल करते फिर भी यह एक दिन से ज्यादा आपको परफॉर्मेंस दे देगा आप जाके वहाँ पर चेक आउट कर सकते हैं अगर कुछ प्रोज और कॉंस के बारे में बात किया जाए इस्तेमाल करके बाद मैंने जितना नोडिस किया है प्रेजेंटेशन देवाइस बहुत खूबसूरत है 120Hz डिस्पले है उसके साथ साथ आपको Full HD Resolution मिलता है तो ओवराल टच रेस्पॉंस इस डिली गूड काफी फास्ट अन फ्लूइंड एक्सपीरियंस आपको मिलेगा प्रोसेसर इस रिली जैम इस प्राइस रेंज की साथ से मैं बूलूँका बहुत एक अच्छा प्रोसेसर है तो प्रोसेसर लेके गेमिंग लेके कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगा camera performance is pretty good हाला कि इसको मैं अगर compare करता हो Infinix Zero 5G से वहाँ पर primary sensor के साथ साथ आपको एक ultra wide angle sensor बिलाता है and एक telephoto lens मिलाता है जो मुझे काफी पसंद है for better portrait shot and that optical zoom वह यहाँ पर missing है तो यहाँ पर मुझे थोड़ा बहुत disappointing लगा but overall camera performance ठीक टा किया मैंने बूलूँग अब top notch है यहाला कि full review में definitive cover करने का कोशिश करूँगा speaker quality could have been better जो मुझे लगता है dual speaker होता तो बहुत बैतर होता क्योंकि price almost 20K के आसपास है तो dual speaker होने से बहुत बैतर होता single speaker मैं बोलूँगा above average kind of sound मिलता है and android 12 के साथ आया है वो लोग android 13 दे सकते थे because it's a 2023 smartphone but hopefully they have confirmed I think officially नहीं तो मुझे लगता है android 13 का update इसमें तो short shot आयेगा तो वहाँ पर एक update तो आपको for the timing मिल रहा है बाकी का मुझे पता नहीं है तो यह कुछ-कुछ pros and cons for the timing मैंने notice case device के बारे में either that it's a very good solid compact device with a very good processor इसको आप चेक आउट कर सकते है flip card पे link मैंने description में डाल दिया है और अगर आपको मुझते कुछ जानका रिलेना है do write it on the comment section I will try to answer as much as I can तो इस वीडियो में अभी तक लिए इतना है this is your host of me signing off from my dadok hope to see you in my next video bye bye